नमस्कार। आपने शरीर के रक्त संचरण के बारे में तो ज़रूर सुना है। ब्लड का सर्कुलेशन हमारे शरीर के लिए बहुत आवश्यक है, ये भी पता है। पाँच लीटर ब्लड एक स्वस्थ व्यक्ति में विचरण करता है। अब उस ब्लड की गति क्या है, उस गति के कारण ही हम स्वस्थ हैं। उसकी शिथिलता, उसकी अधिकता, उसकी तेजी, उसकी कमी, ये हमारे शरीर के स्वास्थ्य को प्रभावित करती है। आप देखिए कि पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण हमारे सारे अंगों को नीचे की ओर खींचता है और रक्त संचरण उसके विपरीत कार्य करता है। अगर हार्ट की बात करें तो बीच में मोटर यहाँ लगी है, जैसे घर में हमारे पानी वाली लुट्टू पंप होता है वो यहाँ है। ये यहाँ से नीचे ब्लड सर्कुलेशन तो आराम से जाता है, उसको तो हार्ट धीमी गति से फेंकता है, लेकिन यहाँ चलाने के लिए, इधर फेंकने के लिए उसको तेज़ गति देनी पड़ती है। यहाँ तेज़ गति देनी पड़ती है तो यहाँ पर ब्लड का सर्कुलेशन हमें सबसे ज़्यादा चाहिए, क्योंकि माइंड के अंदर से सारे शरीर का ब्लड होकर निकलता है। सारी जो हमारी तंत्रिका तंत्र है वो माइंड से जुड़ी हुई है। अब क्या है कि उसी के बीच में हमारा चेहरा आता है, उसी के बीच में हमारे सिर की चमड़ी आती है, कान आते हैं, नाक आती है, आंख आता है। ये सारा सिस्टम जो है ये भी, इसको भी ब्लड चाहिए। इसको ब्लड की सप्लाई जो है वो कम होती है बनिस्पत सिर की नसों के। सिर की नसों को प्राथमिकता है हमारे शरीर में, शरीर की प्राथमिकता के अनुसार ब्लड का संचरण होता है, तो माइंड को ब्लड का संचरण ज़्यादा होता है। अब क्या हो गया कि एक उम्र के बाद, या आप ये मानिए शुरू से ही मानिए, लेकिन एक युवा अवस्था है जब तक तो ठीक है, लेकिन उसके बाद जो उम्र बढ़ती है, चाहे पच्चीस के बाद, तीस के बाद, क्या होता है रक्त के संचरण में थोड़ी सी शिथिलता आती है, मोटर में थोड़ी जान कम हो जाती है, यानी हार्ट की पंपिंग में थोड़ी जान कम होती है। और फिर अगर हमने व्यायाम नहीं किया, योग नहीं किया और खान पान में गरिष्ठता ले आए, खटाई ज़्यादा खा ली, तली हुई चीज़ें ज़्यादा खा ली, मैदा ज़्यादा खा लिया, तो हमारी गति में और ज़्यादा शिथिलता आ जाएगी। इसके जो दुष्प्रभाव हैं वो कहाँ आएंगे? इसके दुष्प्रभाव ज़्यादातर हमारे इस एरिया पे आते हैं, जैसे आँख, स्किन, चेहरा, कान, नाक और सिर से संबंधित समस्याएं, सिर में जैसे बाल और हमारी स्किन। अब इसको अगर ठीक करना है, मैं आपको एक दिशा की ओर लेकर जा रहा हूं, इसको अगर ठीक करना हो तो पूरे दिन हमारा शरीर सीधा रहता है, ब्लड का सर्कुलेशन ऐसे और ऐसे एक मोटर से ऊपर और नीचे जाता है। अगर हम उस ब्लड के सर्कुलेशन को थोड़ा सा गति दे दें, यानी सिर की ओर ब्लड फेंकने में हार्ट का थोड़ा सपोर्ट कर दें, तो उसका फायदा हमारे इस पूरे हिस्से को मिलेगा। ये पूरा हिस्सा कहाँ का है? चेहरा हो गया, चेहरे की चमक यानी स्किन में ब्लड आएगा। शरीर में आप ये मान के चलिए जहां भी ब्लड पहुंच जाए वो शरीर का हिस्सा स्वस्थ होना अपने आप शुरू हो जाता है। तो वो जो पाँच लीटर ब्लड जो हमारे शरीर में घूम रहा है, उसके हिस्से का प्रेशर अगर चेहरे पे आ जाए तो उसका प्रभाव हार्ट को भी मिलेगा और हार्ट जो है उसको आराम से चेहरे पर पहुंचा देगा।
उसके लिए एक आसन है सबसे बेस्ट, वो है शीर्षासन। अब लेकिन शीर्षासन हर व्यक्ति कर नहीं सकता, तो जो नहीं कर सकता वो क्या कहेगा कि नहीं जी मैं तो नहीं करूंगा, मुझसे होता नहीं। मैं ये कहता हूं अगर कुछ भी नहीं कर पाए तो उससे अच्छा हम कुछ तो करें। तो उसके लिए शीर्षासन से पहले की भी कई स्टेप्स हैं, अगर आप वो भी आसन कर लें तो आपके चेहरे पे ब्लड का सर्कुलेशन बढ़ जाएगा। अगर चेहरे पे ब्लड का सर्कुलेशन बढ़ गया तो चेहरे से संबंधित जितनी चेहरा, नाक, कान, गला, ईएनटी की जितनी भी समस्याएं हैं उनको भी रिलीफ मिलेगा। एक्सपीरियंस मेरा एक, जैसे एक हमारे आ, योगा सेंटर पे बहुत सारे एक्सपीरियंस आते हैं। बालों से संबंधित समस्याओं में जैसे डेंड्रफ बहुत ज़्यादा होता था, खुश्की बहुत ज़्यादा होती थी, हमने उसको शीर्षासन करवाना शुरू किया, उसके डेंड्रफ में उसको लाभ मिला। काले घेरे यहाँ पर जो चेहरे के ऊपर आते हैं, काले घेरे होते हैं अनिद्रा और बहुत सारे कारणों से होते हैं, लेकिन ब्लड का सर्कुलेशन पहुंच जाए तो उसमें भी इसका लाभ मिलेगा। तो उसमें भी इसका लाभ मिला है काले घेरों में। आंखों की रोशनी में, हालांकि रोशनी देखिए जब चश्मा चढ़ जाता है तो उसको उतारना थोड़ा मुश्किल होता है, लेकिन स्टे तो कर सकते हैं हम, रोक तो सकते हैं उसको। तो ब्लड का सर्कुलेशन अगर रोक रोज जाएगा तो नाक और कान से संबंधित समस्याओं में भी लाभ मिलेगा। अब मैं आपको इसका उपाय बताता हूँ कि शीर्षासन अगर आप नहीं कर पाए, शीर्षासन करें तो बहुत लाभकारी है, अगर नहीं कर पाए तो उससे पहले की कुछ स्टेप्स वो हम कर ले। जैसे पहली स्टेप क्या है, शीर्षासन का कुछ परसेंट हमें लाभ इसी मुद्रा में मिल जाएगा जिसको कहते हैं योग मुद्रा। योग मुद्रा में क्या होगा कि हमारी रीढ़ की हड्डी से लेकर और यहां से लेकर सारा ब्लड का सर्कुलेशन चेहरे पे आता है। इसमें सिर से संबंधित समस्याओं में एक समस्या और है जो है migraine और सरदर्द, उसमें भी इसका लाभ है। हालांकि 100% मैं नहीं कहता, लेकिन 50% लोगों को इससे लाभ मिल जाएगा, ये पक्की बात है। अब करना किसको नहीं है ये भी ध्यान रखें। हार्ट से पेशेंट जो है, हार्ट पेशेंट, उनको कभी भी उल्टा यानी सिर को नीचे ब्लड का सर्कुलेशन उल्टा नहीं करना है, पहली बात। हाई बीपी वाले उनको कभी नहीं करना है, ये दो चीजें। तीसरा, जिनको यहां से संबंधित ऑपरेशन, बहुत हैवी प्रॉब्लम, गले और यहां से संबंधित कोई गंभीर बीमारी हो तो उनको नहीं करना है। आंखों में जिनके ब्लड उतरता हो, आंखों में जिनके भारीपन होता हो, या सिर हमेशा भारी है, या कोई नस फूली रहती है, ऐसी समस्याओं में ये आसन नहीं करने हैं। फिर भी गंभीर प्रकृति के रोगों को, रोगियों को अपने चिकित्सक और अच्छे योगाचार्य के सानिध्य में ही करना चाहिए। ये मैं आपको इसका बचाव बता रहा हूँ। पहला, जो शीर्षासन नहीं कर पाए तो शुरुआत कहाँ से करें? पहली जो क्रिया है वो है योग मुद्रा। यहाँ पर वज्रासन में भी कर सकते हैं और पद्मासन सुखासन में भी कर सकते हैं। हाथों को पीछे ऐसे ग्रिप करना है। वज्रासन में आप बैठते ही हैं, श्वास भरेंगे, श्वास छोड़ते हुए मस्तक को नीचे टिकाना है। अब इसमें देखिए क्या हुआ है, हमारी स्पाइनल के दोनों ओर से जो ब्लड का सर्कुलेशन है वो हमारे मस्तक की ओर जा रहा है, हमारे सिर की ओर जा रहा है। आप एक से डेढ़ मिनट करेंगे, आपको इसका लाभ ऑटोमेटिक पता चल जाएगा। आपको खुद को लगेगा कि मेरे चेहरे पर जैसे रक्त खून जो है वो चमड़ी के ऊपर प्रेशर कर रहा है, ऐसा महसूस होगा। आप सोचिए, अगर रक्त का इतना प्रेशर हमारे चेहरे पर आ रहा है तो कहीं ना कहीं वो हमारे चेहरे को, हमारे नाक, कान, गला, इससे संबंधित समस्याओं को लाभ करेगा। ये पहला एक से डेढ़ मिनट हमें इसमें रुकना चाहिए और फिर श्वास भरते हुए आप, ये हमारी योग मुद्रा। अब इस आसन में आप तीन बार कर सकते हैं, लेकिन पहले दिन कभी भी तीन बार नहीं करना, पहले दिन एक बार करना। बस एक बार करके फिर आप इसको आराम दे दीजिए, शरीर को जो ढीला छोड़ के फिर सो जाइए, लेट जाइए। अगर पहले दिन कर रहे हैं। दूसरे दिन दो बार करिए, एक एक मिनट, फिर तीसरे दिन तीन बार, फिर धीरे धीरे आप इसको बढ़ा सकते हैं। आप देखना, आपको 10 से 15 दिन में चेहरे के ऊपर रक्त का संचरण बढ़ा हुआ मिलेगा। झुर्रियां जिनको आ रही है वो चेहरे की झुर्रियां कम होगी, और नाक, कान, गला से संबंधित जितनी भी समस्या है उनमें आपको जो भी आपका ट्रीटमेंट चल रहा है सब सब चलने दीजिए, उसमें इसको आपको एक सपोर्ट मिलेगा और आपको बहुत बढ़िया लगेगा। सर दर्द की समस्या में भी 50% आपको रिलीफ मिल जाएगा, ये पक्की बात है। ये पहला आसन है, हालांकि पूर्ण जो है वो तो शीर्षासन है, लेकिन उससे पहले की स्टेप जो शीर्षासन नहीं कर पाए उनके लिए बता रहा हूँ। अब इससे एक आगे की स्टेप और है, अगर ये हो जाए आराम से तो आप नेक्स्ट स्टेप को अपनाइए। क्या? लंबा श्वास भरिए, लंबा श्वास छोड़िए और हाथों को यहां पर रखिए। सिर जो है वो हाथों के मध्य में, सेंटर भाग जो हमारा सिर का सेंटर भाग है वो हाथों के मध्य में रखना, ये ऐसे इस तरीके से। अब जिसको यहाँ पर भारीपन लग रहा हूं मैं, देखिए मैं हर उस व्यक्ति तक अपनी बात पहुंचाना चाहता हूं जिसका शरीर काम नहीं कर रहा है, उसका भी काम करे ऐसी इच्छा है। तो अगर आपको इसमें सिर में जोर आ रहा है तो नीचे गद्दी जरूर लगा ले और यहाँ पर हाथों का जोर रखे, सिर पर उतना ही वजन दे जितना आप सहन कर सकते हैं।
धीरे धीरे आपके सिर में ताकत आ जाए, तीन चार दिन आप आराम से कर पाए। हाँ, इसमें सर्वाइकल वालों को भी यहाँ पर पेन हो सकता है, तो सर्वाइकल वाले ये नहीं करें, वो योग मुद्रा वाला कर सकते हैं। अब इसमें हाथ जो है वो पीछे रख ले ऐसे। अब ऐसे हाथ रख लेंगे तो थोड़ा और ज़्यादा वजन सिर के ऊपर पड़ेगा। रक्त का संचरण हमारे सिर संबंधी समस्त समस्याओं में ये लाभ करने वाला होगा। एक मिनट अधिकतम शुरू शुरू में आपको करना है, फिर उसके बाद में धीरे धीरे आपकी क्षमता जैसे बढ़ती जाए आप लगातार करते जाए। ये हमारा दूसरी क्रिया हो गई। सिर के ऊपर पूरा रक्त का प्रेशर आपको महसूस होगा। रिलैक्स, हाथों को यहाँ पर रखें, वज्रासन में आकर और शशांक आसन में लेट जाए, रिलैक्स करें। मुट्ठियों को एक दूसरे के ऊपर रखते हुए मस्तक को यहाँ पर रखें, रक्त के संचरण को सामान्य करें। जब रिलैक्स हो जाए तो उठकर बैठ जाए। मैं आपको बहुत धीरे धीरे समझा रहा हूँ क्योंकि ये धीरे धीरे समझने की चीज़ है। सिर के साथ कभी ज़बरदस्ती नहीं करना। हार्ट का ब्लड का सर्कुलेशन हम शरीर का जो चल रहा था उसका जस्ट विपरीत कर रहे हैं, लेकिन इस एरिया के लिए, इस क्षेत्र के लिए बहुत बढ़िया है। गर्दन से ऊपर का जो क्षेत्र है, अगर रोज़ हम दो से तीन मिनट, पाँच मिनट इस तरीके की क्रिया करेंगे तो इस क्षेत्र में बहुत लाभ मिलेंगे, बहुत सारे आपको, आप खुद अनुभव बताएंगे कि मुझे इससे ये, ये लाभ हुआ। ये सेकंड स्टेप, अगर आप पहली मुद्रा कर ले, सेकंड आराम से हो जाए, फिर तीसरी में जाए। तीसरी मुद्रा कौन सी है? तीसरी है शीर्षासन। अब शीर्षासन से एक पहले का स्टेप क्या करना है? देखिए, शीर्षासन वही कर पाता है जिसका बेस अच्छा हो। बेस हम किससे बनाएंगे? बेस बनाएंगे हाथों से। हाथों से बेस कैसे बनता है? ये आप कोहनियां है, ये हाथ है, ऐसे ये नाप ले लीजिए आप और इसको यहां पर रखिए, ठीक है, यहां रख दिया। हाथों की यहां पर ग्रिप। अब जो कोहनी आपने जहां पर रखी वहां से कोहनी नहीं हिलनी चाहिए। यहां पर आपको हाथों की ग्रिप करनी है। ये जो हाथ है ना, इसकी ग्रिप इतनी टाइट होनी चाहिए ऐसे, और इसके बीच में हमें सिर को रखना है। कैसे कि मस्तक का ये हिस्सा जो है ये तो जमीन पे टिकेगा और बाकी सिर हाथ की हथेलियों में होगा। ये तीनों हमारे खंबे हैं। अगर ये खंबे हमारे गड़बड़ हैं तो हम शीर्षासन नहीं लगा सकते। तो शीर्षासन का एक हिस्सा जितना आप कर पाए उतना मैं आपको बता रहा हूं। ये सिर को यहां फंसा लिया, पीछे की ओर धक्का दीजिए, जिससे अंगुली जो है वो हमारी टाइट हो जाए। अब ये बेस हो गया हमारा। अब जो शीर्षासन नहीं लगा पाए वो इस स्थिति में आ जाए बस। ये हमारी तीसरी स्टेप है। जिसका शीर्षासन नहीं हो रहा वो केवल इतनी स्टेप ही करे पाँच सात दस दिन तक। आपके रक्त का संचरण मस्तक तक आ जाए, चेहरे तक आ जाए, आंख, कान, नाक, गला तक आ जाए। ये बहुत सुकून देगा। एक डेढ़ मिनट पहले दिन किया और फिर रिलैक्स, ये आपकी आदत में आ जाए। अब यहाँ पर वही एक मुट्ठी पर दूसरी मुट्ठी लगाना और रिलैक्स करना, ये हमारी तीसरी स्टेप। अब इससे आगे है शीर्षासन। अगर आपने ये अपना बैलेंस बढ़िया बना लिया, आपके सिर में रक्त का संचरण सही चलने लग गया, आप एकदम स्वस्थ महसूस कर रहे हैं, आपको लग रहा है मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं शीर्षासन कर सकता हूँ या कर सकती हूँ, तो अगले स्टेप में आप जाइए और शीर्षासन में इस सिर को यहाँ फंसाइए, मस्तक को जमीन पे लगाइए और पूरा बेस मजबूत करिए और पांवों को ऊपर, पूरा ऊपर उठाइए और पंजों को आसमान की ओर और एकदम स्थिरता शरीर को देनी है। अब अगर आपका बेस अच्छा होगा ना तो आपका शीर्षासन बहुत अच्छा लग जाएगा। शुरू शुरू में आधा मिनट, एक मिनट, फिर उसके बाद में आपको लगे कि मैं इसको और ज़्यादा कर सकता हूँ, कर सकती हूँ, तो आप इसको मात्रा को बढ़ा सकते हैं। लेकिन शरीर की व्याधियों का ध्यान रखते हुए, अपने चिकित्सक से राय लेते हुए शीर्षासन को करना है। कभी जबरदस्ती शरीर के साथ नहीं करना है। ये हमारा शीर्षासन बहुत शानदार, शरीर के लिए शीर्षासन राजा है और आसनों का राजा जो है वो शीर्षासन को कहा गया है। ये हमारा शीर्षासन, और प्रैक्टिस हो जाए तो उसके बाद में पद्मासन भी आप लगा सकते हैं। शीर्षासन के अंदर पद्मासन आपका हो जाए, उसके बाद में बहुत सारे आसन आप शीर्षासन में करके भी कर सकते हैं। शीर्षासन करके सीधा हमें कभी नहीं उठना चाहिए। शीर्षासन के बाद आपको एक मुट्ठी पर दूसरी मुट्ठी, उसके ऊपर मस्तक और रिलैक्स करना। श्वास प्रक्रिया नॉर्मल रहेगी।
रिलैक्स। जब आप रिलैक्स महसूस करें, जितनी देर शीर्षासन किया उससे डबल देर आपको दुगने समय में यहाँ पर मस्तक को रख के रखना है, जिससे आपका ब्लड का सर्कुलेशन सामान्य हो जाए, फिर उठकर बैठ जाए। ये चारों स्टेप स्टेप बाय स्टेप है। पहले, दूसरे, तीसरे, चौथे स्टेप तक पहुंचते पहुंचते आपको 15-20 दिन लग जाएंगे। हालांकि शीर्षासन नहीं भी हो तो उससे पहले के स्टेप तक तो आप जा सकते हैं। वो स्टेप भी अगर आपने कर लिए तो ये इस पूरे क्षेत्र में आपको बहुत लाभ होगा। जो माताएं बहनें जो कहती हैं चेहरे पे झुर्रियाँ आ गई, रिंकल्स पड़ गए और जो कालापन जो आंखों के नीचे आ रहा है, ये एक ही क्रिया जो है ये ही लाभ कर जाएगी। केवल रक्त का संचरण यहाँ पर पहुँचे, बस ध्यान, मैं फिर आपको कह रहा हूँ, स्वास्थ्य का ध्यान रखते हुए ही ये करें, जिदबाजी जबरदस्ती शरीर के साथ कतई ना करें। तो शीर्षासन का लाभ आपको मिले, आपका चेहरा चमके, चेहरे पे नाक, कान, आंख की समस्याएं आपको ना हो, आप स्वस्थ रहें, मस्त रहें और सरदर्द की समस्या से भी आपको निजात मिले। ऐसा विचार करते हुए मैं मेरे साथी नरेश जी के साथ Dr.Manoj Yogacharya लेता हूं इजाज़त। नमस्कार।